आपने सुना, प्लेज, माने, माने सुधान सोजी, प्लेज कॉंटिनुवेरी स्पीच। बावजूद, सबसे वरिष सदस्य के द्वारा या नुरोग करने के बावजूद, जिस प्रकार का आचरण दिखाये जारा है, इससे साफ समझ में आता है, सभापधि महोदे, कि इनका उद्देश सवाल, सवाल का जवाब, और जवाब के सवाल में नहीं है, इनका पांच पर, राश्पधि महोदेया ने कहा कि ये देश के इतिहास में साट साल के बाद ये पहली बार एक घटना हुई है, जब लगातार तीन बार किसी प्रधान मंतरी को इस प्रश्ट महोदे प्राप्त किया हूँ, और जिस समय महामाई में राश्पधि महोदेया ने तीसरी बार मोदी जी के नितुर्त में भारत की जनता ने इस पश जनादेश दिया और पंडि जवालाल नहरू जी का वो रिकार्ड जिसके उपर वो बहुत इतराते थे, उसकी बराबरी हो गई, मगर हमारे बहुत से विपक्षी सदत से कहते हैं, कि साब नहरू जी की बरा बराबरी नहीं हो सकती, इसलिए तीसरी बार आने पे मैं सिर्फ तीन बिंदु दूँगा, जिस पर हम मानते हैं कि नहरू जी और मोदी जी की बराबरी नहीं हो सकती, नमबर वन, जब मोदी जी इस देश के प्रधान मंत्री के केंडिडेट चुने जाने थे, सभाव अधि जता है नेतिकता के आधार के उपर निर्णे और उस समय राजनाज सिंग जी पार्टी के अध्यक्ष थे, तो मुझे ही अधाय तो दिया गया था कि मैं मोदी जी को रिसीव करके अध्यक्ष के कमरे में बैठा लूँ और जब बैठक समाप्त हो जाए तो अब एक साथ मोदी जी घोशित हुए उधर पंडित जवालाल नहरू जब कैबिनेट मिशन प्लान के तहट 26 अपरेल 1946 को कॉंग्रेस का नया जक्ष चुना जाना था और उसके लिए कॉंग्रेस वर्किंग कमेट्री की बैठक होनी थी और 20 अपरेल को मौलाना आजाद को गांधी जी ने रिकॉर्ड आचारिक किपलानी ने अपनी किताब गांधी इस लाइफ एंड थाट मौलाना आजाद ने अपनी किताब इंडिया विंस फ्रीडम राज मोहन गांधी ने अपनी किताब सरदार पटेल और उस समय के सबसे प्रक्षात पत्रकार दुर्गादास ने अपनी किता है कि एक वोट मिला पटावी रमया को और शायद एक या दो वोट मिले आचार कपलानी को शेस सारे वोट मिले सरदार पटेल को और शून्य वोट मिले जवालाल नहरू जी को वाकई कैसे तुलना हो सकती है सर्व सम्मत इसे पुर्धान मंत्री के कैडिडेट बनने वाले मोधी जी और शून्य वोट पाकर पुर्धान मंत्री के कैडिडेट बनने वाले सर्दार हमारे नहरू जी एक वो नेता जिसको पूरे देश नेता माना एक वो नेता जिसको उत्की पार्टी में किसी ने नेता नहीं माना इसलिए वाख़ी तुलना नहीं हो तक्ति बल्कि मैं तो कहना चाहूंगा आज खड़गे जी अध्यक्ष बनना था तो सोनिया गांदी जी की इक्षा थी तो सारे डेलिगेस ने खड़गे जी को वोट कर दिया और शशी धरूर जी ने आम अंकल वापस कर लिया उस समय गांदी जी की इक्षा के बावजूद किसी ने नहरु जी को वोट नहीं किया तो मैं कह सकता हूँ आज खड़गे जी की सिती उस समय के नहरु जी से बेतर है अब मैं दूसरा बिंदू कहना चाहता हूँ कि इसमें वाकई प्रधान मंत्री शी नरिंद्र मोदी जी और खड़गे जी में तुलना नहीं हो तकती देखे नहरु जी ने के विशे में प्रख्षात शायर मज़ू सुल्तानपुरी ने काटके लिख दिया था कि उनकी कारिशेली में हिटलर की जलक दिखती है और उसके बाद सभापधि मोदे दो साल जेल में रहे था और यहां मोदी जी के समय में हिटलर की मौद, मोदी जी की मृत की कामना और कबर खुदेगी जैसी बात कहने वाले लोग तो छोड़िये जिनोंने बोटी-बोटी की बात कही थी वो सम्मानिस सदत से होकर अगले सदन में आ गए और इसके बावदूर किसी पर कोई कारवाई नहीं हो रही है तो मैं मानता हूँ कोई तुलना नहीं है मोदी जी और नहरू जी की दोनों की अप्रोच में जमीन आस्मान का अंतर है और एक मैं बात और कहना चाहता हूँ हमारे तीसरा बिंदू हमारे प्रधानमंत्री सी नर दीव और मेरे विरोधी विशेश रूप से सुनें इसके अतरिक तमाम मुस्लिम देश इजिप साओधी अरभिया यूनाइटेड अरब अमीराद बहरीन अफगानिस्तान और विशेश कर ध्यान दे फिलिस्तीन इतने देशों ने अपना सरवोच नागरिक सम्मान प्रधान मंत्री को नहीं मिला और प्रधान मंत्री जी ने किसको सरवोच सम्मान दिया हमने भारत के हमारी सरकार ने और सरकार की बनाई समीतिने सिर्फ हमारे नेताओं स्वरगी अटल विहारी बाजपे जी और आधरनी लाल किष्ट अडवानी जी कोई भारत का सरवोच नागरिक सम मान दिया कॉंग्रेस के तीन बड़े नेताओं को भारत रत न मिला मदन मोहन मालवी जी को हमारी सरकार में भारत रत न मिला प्रणव मुखर जी को हमारी सरकार में भारत न मिला पीवी नर्सिमाराव जी को हमारी सरकार में भारत न मिला हमारी पार्टी के नहीं ते परंतु कर पुरी ठाकुर जी को भारत रत मिला और कोंग्रेस के नेता CR जमीर और तरुण कोगोई जी को पने वाड मिला दूसी तरफ नेहरूजी ने क्या किया ना किसी से वाड मिला अरे भाई दूसरी पार्टी चोड़िये अपनी पार्टी के सरदार पटेल और बाबा साव अम्बेटकर को भी नहीं दिया उन्होंने अपनी सरकार से खुद को भारत रत ने लिया यानि एक मोदी जी जिन्होंने सब को भारत रत ने दिया और एक उनकी सरकार जिसमें खुद को भारत अद्न मिल गया तो मैं मानता हूँ कि इन तीनों बिंदों पर नहरू जी और मोदी जी में कोई तुलना नहीं है इसलिए मैं कह सकता हूँ कि मोदी जी नहरू जी की तुलना में एक अतुलनीय प्रधान मंत्री हैं और उन्होंने ये अतुलनीय उपलत भी हासिल की और एक बात और कहूंगा अंत में वाकई दोनों में बराबरी नहीं है हम लोग बच्पन में एक बड़ा घीत था जो हमारी पीडी और हमसे पहले वाली पीडी ने अवश्य सुना होगा कि देदी हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल उसमें एक लाइन थी कि फूलों की सेज छोड़के दोड़े जवाहर लाल और हमारे प्रधान मंतरी जी चाय की केटड़ी लेके प्लेटफॉंपे दोड़े नरिंदर नाल दोनों में जमीन आसमान का अंतर था वो जवारात के लाल थे और नरिंदर मोदी जी गुद्ड़ी के लाल थे वो हीरे जवारात के बीच में उनका बच्पन गुज्रा और इन्हों ने गुदड़ी के लाल ने निकल कर आज भारत माता का भाल जिस उचाई तक पहुचाया है उसके लिए सारा देश उन पर गर्व करता है अब मैं पिछली बात को छोड़कर इस पर आता हूँ कि इस तीसरे टर्म में हमारी सरकार किस प्रकार की बातों पर विचार करने की तरफ ध्यान दे रही है राश्पदी महोद्या ने अपने बिन्दुक्रमांग 5 में इस विशे का उलेक किया है